नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जनरल स्टडी पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये एस्पेक्ट्स हम कवर करेंगे इस आर्टिकल के डिस्कशन में। सबसे पहले बात करते हैं इंट्रोडक्शन की। देखो, पोल्यूशन की जो समस्या है, खास करके जो सर्दियों में हो जाती है नॉर्थ India में, ये काफ़ी कॉम्प्लेक्स है। काफ़ी सारी डायमेंशंस हैं, काफ़ी सारे सोर्सेज हैं जो कंट्रीब्यूट करते हैं इस पोल्यूशन की समस्या में। वैसे तो हमारे देश में बहुत सारे रूल्स हैं, बहुत सारे लॉस हैं, बहुत सारी स्पेशलाइज्ड एजेंसीज भी हैं, लेकिन वो सब पेपर पर हैं, इंप्लीमेंटेशन काफ़ी ज़्यादा वीक है। State pollution control board, इस बोर्ड की देखो सबसे मेन जिम्मेदारी है पोल्यूटर्स के खिलाफ एक्शन लेने की, पोल्यूशन की समस्या को कंट्रोल करने की। But state pollution control board काफ़ी तरह की समस्याओं से ग्रस्त है, जैसे कि रिसोर्सेज का अभाव, जो एम्प्लॉयज़ हैं उनमें स्पेशलाइजेशन का अभाव, एम्प्लॉयज़ में स्किल्स का ना होना, उनके पास टूल्स का ना होना, उनका फोकस ना होना कोर एरियाज पर। हम डिटेल से डिस्कस करेंगे इन कमियों के बारे में। अगर देखो हम कंपेयर करें, मतलब राइटर कंपेयर करते हैं सेंट्रल pollution control board को और state pollution control board को, तो राइटर कहते हैं देखो जो central pollution control board Delhi में है, इनके पास तो बहुत पैसा है, इनके पास रिसोर्सेज हैं, इसलिए central pollution control board scientist को रिक्रूट करते हैं, उनको इंसेंटिवाइज करते हैं स्पेशलाइजेशन के लिए कि आप बायो वेस्ट मैनेजमेंट में स्पेशलाइजेशन हासिल कर लीजिए या फिर किसी दूसरे एरिया में आप स्पेशलाइजेशन हासिल कर लीजिए। लेकिन अगर हम इसके ठीक विपरीत state pollution control board की बात करें जो कि रूल्स को इंप्लीमेंट करते हैं, सेंट्रल pollution control board क्या करता है? रूल लिखता है, रूल बनाता है, स्क्रिप्ट लिखता है, और उसको स्क्रिप्ट को इंप्लीमेंट करने की जिम्मेदारी होती है state pollution control board की। बट जैसा हमने डिस्कस किया, state pollution control board के पास ड्यूटी तो ज्यादा है, काम तो ज्यादा है, जैसे इंस्पेक्शन करना इंफ्रास्ट्रक्चर की, एक्टिविटीज की, अवेयरनेस कैंपेन भी चलाना, जैसे फार्मर्स को जागरूक करना कि आप स्टबल को मत जलाइए। लेकिन ये सारी ड्यूटीज परफॉर्म करने के लिए रिसोर्सेज का अभाव है state pollution control board के पास। सबसे पहली कमी तो ये है शॉर्टेज ऑफ स्टाफ। देखो एग्जाम्पल के तौर पर Haryana state pollution control board, इस बोर्ड में फिलहाल अगर 100 वैकेंसीज फिल होनी चाहिए तो सिर्फ 30 लोग काम कर रहे हैं, 70 जो पोस्ट हैं वो खाली पड़ी हैं। पहली तो बहुत बात देखो, पोस्ट 100 के बजाय ज्यादा होनी चाहिए थी, 200, 300, 500 होनी चाहिए थी, यानी सैंक्शन जो पोस्ट है हरियाणा pollution control board में काम करने के लिए ऑलरेडी कम है, 500 के बजाय 100 है और 100 में भी 70 खाली पड़ी हैं, सिर्फ 30 लोग काम कर रहे हैं। एग्जाम्पल के तौर पर एक ऑफिसर पूरा पूरा डिस्ट्रिक्ट संभाल रहा है, समझ गए, मतलब सिंगल जो ऑफिसर है उसके ऊपर पूरे डिस्ट्रिक्ट को संभालने की जिम्मेदारी है, कोई सबऑर्डिनेट स्टाफ नहीं, कोई टेक्निकल स्टाफ नहीं। इसका नतीजा तो सीधा सीधा यही निकलेगा ना कि pollution control board अपना काम ठीक से नहीं कर पाएगा। अब मान लीजिए महेश कुमार हैं, पोल्यूशन बोर्ड में ऑफिसर के तौर पर तैनात है किसी डिस्ट्रिक्ट में, हिसार डिस्ट्रिक्ट में मान लीजिए, पूरे डिस्ट्रिक्ट की जिम्मेदारी महेश कुमार के ऊपर है। वो महेश कुमार बेचारा क्या करेगा, इंस्पेक्शन करेगा या फिर पोल्यूटर के जो पोल्यूटर्स हैं उनके खिलाफ एक्शन लेगा या फिर जागरूक करेगा। इसके बाद दूसरी लिमिटेशन की बात की जाती है जो हमने पहले भी डिस्कस किया। State pollution control board अपने ऑफिसर्स को ठीक से स्पेशलाइजेशन नहीं दिलवा पाता, स्पेशलाइजेशन के लिए इंसेंटिव नहीं करता। जैसे देखो सेंट्रल pollution control board, इनके पास तो डिसेंट वर्कफोर्स होती है, लेबोरेटरीज होती हैं, एक बार साइंटिस्ट रिक्रूट हो जाते हैं तो उनको इंसेंटिवाइज किया जाता है कि आप किसी एक एरिया में स्पेशलाइजेशन हासिल कर लीजिए, जैसे बायोमेडिकल वेस्ट, हजार्डस वेस्ट या फिर एयर क्वालिटी मैनेजमेंट। और बात करें state pollution control board की, एक ही तो ऑफिसर है महेश कुमार, वो बेचारा क्या करेगा, स्पेशलाइजेशन हासिल करेगा या इंस्पेक्शन करेगा। तो इसीलिए राइटर कहते हैं इतना कम वर्कफोर्स है state pollution control board में, वो अपना पहले ही काम ठीक से नहीं कर पा रहे हैं, स्पेशलाइजेशन तो तब हासिल करेंगे ना जब उनको टाइम मिलेगा। तीसरी कमी है lack the necessary legal skills to take on polluters. देखो जो पोल्यूटर हैं, पोल्यूट करते हैं एटमॉस्फेयर को, उनके खिलाफ एक्शन लेने के लिए एक लीगल सेल होना चाहिए हर एक डिस्ट्रिक्ट में, लेकिन ऐसा होता नहीं। स्टेट कई सारे पोल्यूशन बोर्ड्स ऐसे हैं, state pollution control boards की हम बात कर रहे हैं, जहां पर लीगल सेल सिर्फ हेडक्वार्टर में है। तो इसका नतीजा यह निकलता है कि महेश कुमार को ही, यानी डिस्ट्रिक्ट में तैनात ऑफिसर्स को ही जिम्मेदारी दे दी जाती है कि आप ही लीगल केस तैयार कीजिए पोल्यूटर के अगेंस्ट। तो महेश कुमार बेचारा केस तैयार करता है, वो कोर्ट में लेके जाता है और कोर्ट में जो क्लर्क या फिर सुपरिंटेंडेंट होते हैं वो कह देते हैं कि आपने तो जो केस तैयार किया है इसमें बहुत सारी कमियां हैं, लौट जाइए, वापस आइए। तो महेश कुमार फिर छोड़ देता है कि छोड़ो यार, मतलब सारा काम मेरे ही ऊपर है। इसके बाद चौथी कमी है स्टेट पोल्यूशन, पॉइंट समझ गए ना पिछला आप, कि लीगल सेल भी नहीं होता हर एक डिस्ट्रिक्ट में, इस वजह से जो ऑफिसर होता है उसी के ऊपर जिम्मेदारी होती है, लेकिन आमतौर पे वो इंजीनियर्स होते हैं, उनको लीगल नॉलेज नहीं होती। चौथा पॉइंट है state pollution control boards under funded हैं।
स्टेट जो है वो पैसा एलोकेट नहीं करता बोर्ड्स को। होता क्या है, वैसे तो देखो ये स्टेट गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि आप state pollution control board को बजट एलोकेट करो ताकि ये अपना काम ठीक से कर सकें, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट करती नहीं है। स्टेट गवर्नमेंट बोलती है डिस्ट्रिक्ट बोर्ड्स को कि अगर कोई इंडस्ट्री लगती है वो आपसे नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट मांगे तो फीस के तौर पे आप कुछ पैसा वसूल लीजिए, या फिर कोई और फैक्ट्री आपसे कंसेंट मांगे ऑपरेट करने के लिए तो उससे आप थोड़ा फीस आप वसूल लीजिए और इसी से आपको जो रेवेन्यू मिलता है उसी से आप अपना काम चलाइए। तो महेश कुमार के पास पैसों की भी कमी है। उसके बाद finally state pollution control board के जो ऑफिशियल्स होते हैं उनको एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी दे दी जाती हैं। जैसे हरियाणा के state pollution control board के अंतर्गत पोल्ट्री फार्म्स भी आते हैं। अब महेश कुमार के ऊपर एक और जिम्मेदारी डाल दी गई कि पोल्ट्री फार्म्स भी आपको संभालना है। महेश कुमार बेचारा कहता है मैं सिविल सर्विसेज की तैयारी करूंगा। लास्ट में कंक्लूजन में कहा जाता है, देखो हमारी जो ये लड़ाई है एयर पोल्यूशन के अगेंस्ट ऐसे प्रोफेशनल्स के ऊपर है जो ओवरवर्कड हैं, अंडर फंडेड हैं, मल्टीटास्किंग हैं। अगर देखो हमें सक्सेसफुल होना है तो हमें इन प्रोफेशनल्स को एक चांस देना होगा। मतलब India को state pollution control boards को एम्पावर करना होगा, उनको नेसेसरी फंड देके, ह्यूमन रिसोर्स प्रोवाइड करके, टूल्स प्रोवाइड करके और टेक्नोलॉजीज प्रोवाइड करके। तो ये पूरा आर्टिकल डिस्कस किया हमने state pollution control board की कमियों के बारे में।
इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.